उडिशा के जार सुगुडा जिले में शुक्रवार उनी सप्रेल को बड़ा हाथसा हुआ है। यहां की महानदी में एक नाव पलट जाने से दो लोगों की मौथ हो गई जबकी साथ लोग लापता बताय जा रहे हैं। लापता लोगों को खुजने के लिए गोता खोर और SDRFT में जूटी हुई है। यह घटना तब हुई जब नाव लगभक 50 याख्रियों को लेकर पाथर सेनी कूडा से बरगट जिले के बंजी पल्ली जा रही थी। एक पुलीस अधिकारी ने बताया कि नाव जार्सु गुड़ा जिले के रेंगाली पुलीस थाने के सारदा घाट पहुचने की वाली थी की पलट गई। अभी एक पिस्टिके में एक महिला की सख्षाब बरामत हुआ है तो लगभक 50 की महिला के बढ़ा चला प्रशासर है और उडिसा साइट से पूरा से लोग हों रहा है क्या कि कलेक्टर और एसपी और आईजी साब सभी मुस्ताहिन रहे हैं अभी भी भी गुतकपुरी कर रहे हैं और शायद इन दोगों में पुपनेश्वर से पूबा डाइवर्ट चॉपर से भी यहां आने की ख़गर मिल रही है हमने अभी तक जो जहां के पुलिस चौकी पंडी गोर्फे हैं पंडी में तो इस हादसे में इसे जो बचाये गए अधिकारिक सूत्रों से बताया गया कि यातरी पडोसी राज्ये 36 कर के खारसानी इलाके के थे और ओडीशा के बर्गर जिले के अंबा भोनी ब्लॉक के पाथर सेनी जा रहे थे ये लोग जारसुगुडा के लखनपुर ब्लॉक के शार्दा में महानदी पार कर रहे थे तबी दोपेर करीब तीन बजे बीच नदी में नाव पलट गई मौके पर मौजूद मच्छवारों ने 35 लोगों को पाने से भार निकाला शुक्रवार शाम को चानकारी मिलने पर मौके पर पहुंची पुलीस और 5 ब्रिगेट की टीम्स ने साथ और लोगों को रेस्क्यू कर लिया रेस्क्यू टीम्स ने बताया कि शनिवार सुभा तक करीब 48 लोगों को बचाया जा चुका है एक महिला की डेड बॉडी भी रिकवर हो चुकी है ओडिशा सरकार नेस के बाद हाथसे में बनने वालों के परिजनों के लिए 4 लाक रुपे का मुआवजा घोशित किया राज्ये के सीएम नवीन पतनायक ने घटना पर दुख जताया लाज़ लाजह लाज़ पतनायक